आज मिलोग भारती इतिहास की स्रीज में प्राचीन इतिहास की स्रीज में एक महत्यपोन टॉपिक पढ़ेंगे जहांसे आपके परिच्छा में प्रायर शवाल पूछा जाते हैं अगर हम तापीक की बात करें तो जिसका नाम है सिंदुगाटे की सब्विता ये प्राचीन इ के ट्रेंड बदल गए हैं नए अब परिच्छा में पूछ जा रहे हैं उस तरह से हम सब को अपनी त्यारी करनी होगी और अब इस बात का दिहान रखना होगा कि हम इतिहास को पढ़ना समझना याद करने के साथ साथ परिच्छा में बहतार स्कोर लाना है तो सबसे काफी बड़ा हो तो आप अगर सेलेक्शन के लिए पढ़ रहा है तो इस टॉपिक पर पूड़ा बने रही एगा और हम कोसिस करेंगे यहां से सारे प्रिष्टों कराने के लिए तक यहां से एक भी शवाल आपके गलत ना हो इसे हम काश यूगीन शविता क्यों कहते हैं दूसरा कि इसे शेंदोश बिःता अम कोंसी है तो आप कोमेंट सक्जलो शविती नगरी से वर जब कहते हैं तुग मनें साथ आपको जानकर रहनी होगी भारत की तृती नगरी शबयता जो है वो दिल्ली सल्तनत में बनती है जी हाँ लेकिन मेरा शवाल फिर सापके लिए है कि दूती नगरी शबयता भारत में कवाई लेकिन वैसे हम लोग प्रथम नगरी शबयता की बात करेंगे तो हम उसे सिंद शबयता फिर शिंदुघाटी की शबयता लेकिन आज इस पूरे वीडियो सेशन में इस लाइप क्लास में जो आप लोग पढ़ रहे हैं उसमें क्या-क्या हम लोग पढ़ेंगे कुछ की पॉइंट हम लोग लिख लेते हैं ताकि सेशन को पढ़ते समय हम कापी हद तक समझ पाश्पाएं यह पर हम लोग पढ़ेंगे सिंदुघाटी शबयता के प्रमुक्षरोद क्या क्या कि मनें अपर देखेंगे कि नहीं सब्यार काल कानिर धरान कैसे हुआ और यह नगर नियोजन कैसे थे धार्मिक इसति सामजिक इसति आर्थ्थे और सिंद्धोगाटी सभिता के पतन होने का क्या कारब था इसके बाद हम सिंद्धोगः शभिता की भीवित टॉपिक ले अन्य सब इताओं से तुलात्मक अध्यन करेंगे हो सकता है वह लिखत परिच्छा में अगर जहां पर आपके लिए आता है तो हम लोग यहां चुरुबात करेंगे प्रमुक स्रोथ से ताकि हम एक एक करके इन सभी तत्थों की तरफ आगे बढ़ सके और इस अभी तत्थों को पूरी तरह से पढ़ने और समझने का प्याश करेंगे चलिए अब यह सिसन आपका आगे लेकर चलते हम लोग यह नाम है किसाधार पर जैसे इसे प्रत्रम नगरी शभीता क्यों कहते हैं जो ती भी कह शकते हैं लेकिन क्या सा पार्ण्य सिंथ्व नदी के किनारे पहले खोता गया था या इसकी जात रस्तला सिंदु ाधी के लिए या यह सब्भेता के व सिंदु नदी की आसपास थी इसल doit से सिंदु काटिंज बैता कहतें तमाम तरह की का सकते हैं यो मेसत कई सहुक्त तरह क्या होगा यह आप लोग जब भी हम सिन्दूगाटी शभिता की बात करते हैं तो देखे इसको स्कुर्णंहोगया हो अपके पस शिन्दूगाटी जो सभिता है पौरारम में पश्चमी जो प्रारम में पश्चमी पंजाभ के ऐडपा उसके बाद मोहन जोदलो की खोज हुई अगर देखा जे पहले ये पंजाब के पास जोड़ा पाथा वहां उसके बाद मोहन जोदलो की खोज हुई तब ये सोचा गया कि ये सब्विता क्या सिंदुगाटी तक ही शिमित है क्या ये सब्विता क्यों सिंदुगाटी तक ही शि टेंड पर शिंदु के पास हैं इसलिए श्रिंदू खाल था के अम सबसे प्रमू के जो पहले होग से अंदु लुब हडपा या सिंदू संस्कृति का जो उद्य हुआ था ये ताम्र पासारिक पिष्ट भूमी पर भारति महादीब के पश्चमुत्र जो भाग है यहां पर हुआ था और फिर आगे देखेंगे उन्हाइश कैश में पाकिस्तान के पश्चमी पंजाब प्रांद में सबसे पहले ह सब्सक्राइब जैसे इस कारण इसे हडपा संस्कृत्य भी कहते हैं और आगे हम लोग देखते हैं कि इस परिपक्क जो यह परिपक था हडपा संस्कृति का के अंदर जो है केंदर अस्थर्ण यह पंजाब और सिंदु के मुक्टता सिंदुगहाटी में पढ़ता है अधा अब यहां पर अब हम लोग को यह पढ़ना किसके क्या-क्या प्रमुक्स रोध पी रहे हैं आई इस पी पीटी की माध्यम से हम लोग देखेंगे उसके बाद आगे तत्थ्यों को लेकर हम आपके साथ क्रमभा और रुक्षे चलेंगे यहां पर यहां पर कह रहा है कि सिंद्धुगाटि सब्वर्डा के नेरधारन को लेकर बिभिन विद्धुआनों के बीच गंभीर मत भेध भी है विद्धुआनों ने सिंद्धुआटि सब्व्वित उस्द्धुपर को तीन-चाड़वाई भग्त के है यह थोड़ा आपके काम आने वाला है इसकी जहां जरूत पर स्किन सॉट कर लिजेगा यह क्लास में नोट्स परादे चले को कि मेरे द्वारा यह क्लास आप सभी के लिए शुलक देशित में राशित में हैं दूसरा आप चाहें तो इन सभी की इसकीन सौट अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं अगर आपको लगता कि नहीं यह आपके काम का है तो आईए हम आगे देखते हैं देखिए पूरे सेशन समाप्त होने के बाद हम लोग कोसिस करेंगे कि मांसित्र के मादल माइंड मैप कॉंसेट के माद्यम से इस पूरे नाम का जो देमाग में नोट्स जिसे कहते हैं वह आप रख सकते हैं ताकि हम और आप जब इसे पढ़ें तो यह काफी आसान नजर आने लगे चलिए अब हम यहां पर देखेंगे कि यह दिशा है दिशा कले आप लोग समझने का प्रयाश करेंगा आप लोग कहीं कहीं तो अगर सिंदुगाटी सब्विता की बात करें तो जो हडपा सब्विताएं की सीमाएं हम उनके बारे में पढ़ने जा रहे हैं उनके बारे में हम समझने जा रहे हैं यहां पर क्या है मांडा जमू कश्मीर यह उत्तरी सीमा है यह कौनसे सीमा है मांडा उत्तरी सीमा पर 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 फिर लगा यार यहीं सब शब्वता है इसलिए इसे शिंद्ध घाटी तक ही समित माना गया और कहा गया यह सिंद्ध घाटी शब्वता लेकिन जब खुदाई की गई तो यह पता चला कि यह नार्थ में मंडा जम्मु कश्मीर जो उत्तरी शीमा है और दच्छडी दैमाबात दिखेएगा यह महाराष्ट में है साथ आपको दिखने होगा ये है दैमाबाद यह किसीमा हो गई आलम गीर पूर्ण और यह मेरत में हैं यह कहां पे है मेर tourists काई यूपी मेरत यूपी में है ये क्या है सिकिए पूर्विभी शीमाल वहीं हम बात करते है कि जो पस्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च कि अधार पर हम लोग क्या कर सकते हैं और अध्यन की आधार पर हम इस शब्यता तक आसानी से पहुच बना सकते हैं उस सब्यकिया कर सकते हैं शब्यताओं को पढ़ पा रहा हैं शब्यताओं यान पा ह n हमारे देश में थे में इसछे आप पढ़ सकते ह्म अ Mitsub liquor लोफो खालै होई थे लोथर से हाथी के दात के माप के पैमाने मीले है वहां के लोघटाओं चीजे जानते थे ठीक फिर अध्यान स्रोथ से साहित्तिक साच भी कुछ मिले हैं और वहां लिपी अभी तो पढ़ी नहीं जा सके चित्रात्मक लिपी थी अब सिंदुगाटी सब्यता का च्छेत्र बिस्तार था जो हम लोगों ने भी पढ़ा वो यहीं है कि शंदुगाटी सब्यता च्छेत्र बिस्तार था यह ऒबब भारत भूमी पर लगभख 13,39 के च्छेत्रे पाल में पiegen त्रिभुजा आकाइर है कैसा पेला हुए है प्रिभुजाकार आकार में फैला हुआ है आगे हम लोग देखेंगे जब हम इसका रिवीजन स्रीच पढ़ेंगे माइडे में कॉंसर्ट पढ़ेंगे सौट में आपको पूरी हिस्ट्री जे पढ़ने मिलेगी तो यह आपके काफी काम आने वाला है यह उत्तर में माडा उप पर हम लोगों ने पढ़ लिया मतलब अगर इस बात करें यह सब्यता सौराष्ट राजस्थान हरियाना कि अश्मी उत्तर पदेश इद्यादी छित्रों में भी फैला हुआ है यह पर इच्छाग लूपियोगी आप इसकी स्कीन सौट अपने पास रख सकते हैं यहां से पर और खनन करता मति निके निरदा इंके बारे में पूछा जाता थैं कई पर पूछा जातका कालन निरधारन में और निर अलग में कि लेकिन के जाता है लेकिन जो सबसे सरोमानने है वो आगे हम लोग आपको बताएंगे कि कर्बन डेटिंग के अधार पर सिंदुगाड इस सब्यता की उम्र क्या है उसकी सब्यता का समय क्या है वो भी हम आप लोग को इस वीडियो सेशन में आगे चर्चा करेंगे वैसे फिलाल इस पूरे नोट यह पूरा इंपोर्टेंट है आप इसके स्कीन सोट रख लिएगा मोहन जोदुड़ो राखल दास बनर जी और माड टिमर विलर दोरा वैसे क्लास खत्म होने इसके नोट्स आपको मिल जाएग उसके लिए अपलो टेलिग्राम पर दुर्गे सरसाज करके जोड़े आएगा इसलिए इसको लिख लिएगा चहुंदड़ो यह गोपाल मजुंदा यह अरनेस्ट मैके लोथर रंगनात राव काली बंगा अमला नंद घोस एवं ब्रज वासी लाल बनवाली रबिन सिंग्विष्ट रोपड यगदत सर्मा सुथकांगे डोर सर्मार औरल स्टाइल तो य यह concept आपका और अच्छे से clear हो जाए अब यहां पर आपकी मन में बहुं सारे प्रश्ण बहुं सारे शवाल आ रहे होगे कि क्या सर शंद की अब हम देखने परिच्छाओं का ट्रेंड बदल रहा है तो जिस तरह की प्रश्ण पूछे जा रहे हैं उस तरह की अब आपको तैयरी की बिचरुरत पढ़ेगी तो उस तरह के तैयरी को भी हम लोग आके लेकर चलना है अब यहां पर हडपा में और क्या की चीज़े हैं पढ़ने लाग अब देखिए यह अस्थल हडपा के घरम बात करेंगर एक टॉपिक चोटा सा हडपा ले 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 लिए तो आपके की मन में क्या-क्या बात आरी हडपा को लेकर एक बार बताएगा अगर नियोजन की बात के रागे हम लोग पढ़ेंगे इसके नगर नियोजन कैसा था बता सकता है कमेंट करके अगर नगर नियोजन की बात करें तो इस सभ्यता का सबसे महत्तपूर्ण विसेस्ता ही था कि यह संपूर्ण नगर दो आसमान भागों में विभाजित था दो आसमान भागों में बटा हुआ था पहला दूर्गी क्रित था दूर्गी क्रित मनें दूर्गी का बना दूसरा भाग अनावरित है कुछ अस्थानों पर जो एक विभाजन लोठर दोनों खंडों का दूर्गी करण मिला काली बंगा नगर के मद्ध में अस्थरी भी भाजन धौला भीरा भी देखने को मिलता है मतलब नगर नियोजन था एक तरफ अनावरित है दूसरा दूर्गी क्रित था तो कहीं न कहीं यह सिंद्धु घाटी शबिता को मजबोत करता है और यह चेश बोड की तरह नगर वश्यग थे यहां पर जुनालिया के ग्रिट पर आधारित थे मानि जो चेश बोड आपने देखा होगा उस चेश बोड के आधार पर यह नगर आयताकार वरगाकार आकरती में यूं कह सकते है इस तरह नब्बे अंस के कोण पर करते थे और जो मुख्य सडख और चोड़ी गलियों के ग्रिट पर आधारित है यह बहुत इनपोर्टेंट है यह जानना जरूरी है आज की बात नहीं हो रही है कि तेइस्सों पचास इसापूर की बात हो रही है कई जगर अलगले बिद्वान के पैतालीसों इसापूर मानता कोई पैतालीसों इसापूर मानता है गिनम करवाटेटिक वाला ही पड़ेंगे जो नगर था यह मुख्य मार्ग उत्तर से दच्छड आता था यह कैसे जाता शमकोण पर कटते हैं अगर महां जोद्रों की बात करें तो मुहां जोद्रों के मुख्य सडक राजपत की चौडाई अन्य सड़कों की चोड़ाई से लगभग पहने 3 मिटर से लेकर 3.6 मिटर तक थी गलियां एक दस्मिल 8 मिटर तक मारे जो गलिया होती थी एक दस्मिल 8 मिटर तक चोड़ी होती थी तो कहीं ने कहीं यह उस समय को लोगों की सोज बताता है उस समय कि लोग मने किस तरह मने आज की बात नहीं हो रही है यह सिंदुखाटी सब्रिता की बात हो रही है उस समय के लोग कैसे सोचते थे जो सड़क होते थे सडकों की केनारे पानी उतारने के लिए नाली की बेवस्ता के गए थी जिसमें कूडा करकटे करतित करने के लिए जगा-जगा मेन होल बना गए जैसे कर नाली बह रही है तो बीच मेन होल बना दिया गए तक जो कुड़ा करकेटा में चला जए और सफाई की जए पानी आगे बढ़िए नालियों और में धक्कन रखता था तो ये सिंद्धुगाटी शप्रता उसकी बात हो रही है जो एक नगरी की शप्रता थी आगे हम लोग पढ़ेंगे कि भवन जर्मान में क्या पिश्चेश् ये एक पूरास्थल इस्तित है हडपा के जिले या जो वनसाव सेज थे कि बिशे में सबसे पहले जानकारी चाल्स मेशन ने दी थी चाल्स मेशन ने दी थी 1826 में ठीक है अब देखें 1826 में एक अंग्रेज परिटक चाल्स मेशन ने हडपा की तीले की बिशे में जानकारी दी थी और यह क्या था यह वर्तमान पाकिस्तान की पंजाब प्रांद के मोंट गुम्री जीले में इस्थित है यह सबसे पहले उत्खनन कारी किया गया और यह रावी के तड़ पर इस्थित है इसके बाद हड़पास्थल की विधिवत खुदाई 1921 में स्री दैराम शाहनी के 1923 से शुरू हुआ 1926 में मादो सुरूफ वत्ष ने और 1946 में माटीमर विलर ने ब्यापक अस्थल पर उत्खनन कराय था और यह जो हडपा सहर है न दो भागों बठा था पश्च्वी भाग दूर्ग है जिसमें चारों और से दिवारे से घेरा हुआ है यह दिवार कच्ची इटों से बनी है और बाहर पक्की इटे से ढख दिया गया है और जो पूर्वी भाग था रियासी इलाका था मजदूरों की बस्ती मजदूरों का आवाज और अन्नागार अद्दो कतारों में स्रमिक आवाज मिलें मजदूरों की वस्ती मिली मजदूरों के आवाज मिले और दो कतारों में स्रमिक आवाज भी मिले हैं यह अच्छा कि दो कतारों में धान कोठार भी मिले हैं अनाजों को दबाने के लिए चबूत्रे और उनकी दिवारों में जो गयों के दाने मिले हैं तो यहां पर कहीं ने कहीं देखा जाए तो उस समय जो हरप्पा थी उसकी सोच देखें हरप्पा वासियों की लोगों की सोच मने मजदूरों के लिए भी उन लोगों ने इतनी चीज़े कर रखे थी तो जो परिच्छा के लिए कहीं ने कहीं उप्योगी देखेंगे आपके ले कुछ अहम बिंदू मिलने शिद्ववर्टी सभ्षता में ये कुछ ऐसी चीजह हैं जिसके बारे में लोग आगे डिसकस करने यहां पर एक बरतन पर मचुवारे का चित्र मिला एक बरतन पर क्या मिला मचुवारे का चित्र बना मिला है शंग बना हुआ बैल प्राप्थ हुआ यहां कब्रिस्तान के छेत्र में यहां एक प्रसाधन केश प्राप्थ हुआ है शिंदु सभ्यता की सबसे ज़्यादा अभिलेक युक्त मोहरे थी वह हडप्पा से ही मिली है अभिलेक युक्त मोहरे वह हडप्पा से मिली थी जबकि सबसे ज्यादा संख्या में मोहरे मोहन जोदलों में मिली थी लेकिन अभिलेक युक्त मोहर सिर के बल खड़ी मनें उल्टी सिर के बल खड़ी नग्ण इस्त्री का चित्र भी मिला जिसके गर्व से एक पौधा निकला हुआ दिखाई दे रहा है मनें सिर के बल से एक नग्ण इस्त्री का चित्र मिला जिसके गर्व से पौधा निकला दिखाई देता है अब बताएगर क तो आपके इसाब से क्या निकल रहा है नट्राज की आकृति जैसी नट्राज की आक्रती जैसी स्लेटी चुने की पत्थर की नित्यमुद्रावाली मुर्ति भी मिली है अब इससे लगता है नित्यमुद्रावाले गर मुर्ति मिली है तो इसका क्या मतलब होगा कि उससे भी लोग परचित है ठोस पहिये तो छत्री से युक्त तांबे की बनी एकका गारी प्राप्त हुई है एक मुहर पैर्स में शाब दबाए गरुण का चित्र मानेक ऐसी मुहर मिली है जो पैर में शाब दबाए गरुण का चित्र है शोला भठियों के साथ मिले है और काजल की डिविया भी मिली है मतलब हरपह सभ्यता से काजल की डृबिया भी मिली है bishop अब हम लोग आगे डखेंगे इस सिंदुगाटी सब्विता में हडपा में आपके इस नोट्स में क्या क्या चीजे हैं जो आपके लिए काफी महत्त्रपों हो सकती हैं यहां पर हमने देखा इस अस्थल पर आबादी वाले छित्र के दच्छणी भाग में एक कब्रिस्तान हुआ जिससे विद्वानों ने क कब्रिस्तान एच का नाम दिया था जो उपर हमने बता है न थर्टिशवन था उपर हम लोगों ने बात किया कि यहां कब्रिस्तान च्यत्र में आर 37 वक्त कब्र के ताबूत मिला था कौंसा था था थर्टिशवन हडपा से में विशाल अन्नागार के साथ भी मिले यह बहु इस अन्नागार में च्छाचा की दो पंक्तियां में कुल 12 विसाल कछ निर्मित पाए गया जो अन्नागार था इसमें च्छाचा की पंक्तियों में इतने की पंक्तियों में यहां पे मैंने बता च्छाचा की कतारों में धान के एक उठार मिले जो अनाजों को दवाने के लि हमने देखा कि हरपपा में से हमें एक पीतल की इका गारी मिली है तांबे की एक इका गारी मिली है ठीक है थोड़ा से एरर था उसे आप लोग सही कर लिजेगा क्योंकि कई बारे यहां से परिष्वाँ में शवाल आते हैं तो फिर गलती हो जाती है तो जहां पर ठोस पाई य निचे बने एका गारी प्राप्त होइए कि इसे अससी अस्वाल पर इस्थी के गर्व से निकल दे रहुए पौधे वाली एक मिडमूर्ती भी मिली है समूंची हराप से थीट Daar से जुड़ी महत्तपुरत चत्यों को पड़ लिया आतात्यों को पड़ेंain proces सौर्ट नोट्स है रिविजन नोट्स है complete जो नोट्स है आपको वह आपको मिल जाएगे तो आप उसे तारी कर पाएंगे उसके लिए आप टेलिग्राम पर जुड़े रहेंगे तो आपको और सारी चीजे पढ़ने को देखने को ज्यादा ज्यादा मिल जाएगी यहां तक अ सब्सक्राण में कोई प्रशन हो कोई शवाल हो तो मैं चाहूंगा कि आप लोग उसे डिसकस कर सकते हैं जो लोग इस वीडियो को देख पा रहे हैं चाहे इसे यूटूब पर देख रहे हैं अब हम लोग चलते हैं इसके नए सेशन की तरफ बढ़ रहे हैं आगे है मोहन जोदु मोहन जोदु मोहन जोदु लोग पढ़ने से पहले हम कुछ अन्य बात पर डिसकस कर लेते देखें मोहन जोदु भी एक महत्यपून टॉपिक है तो हम पहले जानते हैं जो सिंदुगार्टी सभ्यता में हरप्पा को पढ़ लिया अब उस सिंदुगा अगे अभी हम लोग को पढ़ना है पुरोहित आवाज थे अन्नागार अभी पढ़ा ने रप्पा में विशाल अन्नागार मिला था शबब होन मिले थे तो अगर हम जो मोहन जोदुरों पढ़ने जारे हैं कि महत्यपून बात के लिए कि मोहन जोदुरों की सबसे बड़ी अन्नागार थी सबसे बड़ी मारत क्या थी अन्नागार जो 45 मिटरS लंबी और 15 मीटर चोड़ी से ओभी मिलेगा औलो आंगन होता था हडप्पा में पीछे देखा हम लोगों ने यहां फर्स भी मपाक्ष़ उता था यहां के फर्स वह कैसे होते थे कच्च यह वहते यह बहुत है estructी अगर आप ने एहां थोट भी आपके梯े इन्पार्टन है ठिक अब अगर आपने यहां तक पढ़े लिया यहां तक समझ लिया अब और बाते आपके जेहन माएंगी कि मुहन जोदलो का हडपा के जो भवन के अस्तम कम प्रयोग हुआ है यहां पर कहीं चत्रवोजाकार कहीं वरगाकार अस्तम भी मिले हैं मकानों के जो आउसत आकार थे वह कितने थे 30 मिटर मारे मकानों के जो आउसत थे वह कितने थे 30 मिटर थे यहां से भी परिश्छा में आपके सवाल है इटो का कर पूछा है परिश्छा में पूछा जा चुका है इटो का आकार इटो का आकार चार अनुपाते दो जो यह परिख्षा के लिए काफी इंपोर्टेंट है और हम चाहेंगे इस तरह की तथ्यों को अब लिखी लिजेगा पढ़ी लिजेगा फिर बिगर कोई संसाय है कोई सवाल आपके मन में या जेहन में तो आप यहाँ पर पूशकते हैं ठीक कर अब इस महां जो दोलो के तरह कम लग बढ़ेंगे और इस देखेंगे महां जो दोलो में क्या तट पर इस्थित है यह अस्तल 1922 में राखाल दास बनर जी के द्वारा खो जा गया थो 1922 में और यह कहां पर है यह लरकाना में और सिंदुनेदी के किनारे मने मोंचोद्रों का सब दीकर था अपने देखा मिर्तिकों का ठीला है यहां के दूर के छेत्र में एक सभागार क्या मिला है एक सभागार पुरोहितों का आवाश महाविद्ध्याले महास्नानागार के साच मिले मोहन जोद्रों के भवन पक्की इटों से बने थे मकानों में आगन रसोई कुमा अस्नानागार अवस्य गुरूप से जुड़े होते थे मकान यहां प्राय तीन मंजिले के होते थे इस अस्तल पर उत्खनन कर उनेशु बाईश में स्री राखलदास बनर जी के नितित में हुआ था इस अस्तल में हमें एक विसाल अस्नानागार के साच प्रात होते हैं ठेक यहां के दूर के छेत्र में एक्सा भागार पुरुष्टो कावास महा बिद्ध्याले और महान अस्नानागार के साच छे मिले हैं और यहां मकान पक्की इटों के थे प्राहतीन मंजिले थे तो यह आप देख लेजी मोहन जदलों का विसाल अस्नानागार आगे हम सब्सक्राइब॔일 को कीश्रा भुबहता है यहां घर का प्रवेष द्वार शड़क पर नहीं होकर गली और जो घर का प्रवेष द्वार होता था anybody करता यहां पर सड़के ग्रीड प्रारूप में बनी हुई थी यहां से मिली सबसे बड़ी इमारत बिशाल अन्नागार है मैंने सबसे बड़ी इमारत के बात करें अन्नागार ही है सरवाधिक मुहरे मुहंच जोदोर से प्राप्त हुए लेकिन हडपा स्थल से सरवाधिक विलेख युक्त मुहरे प्राप्त हुए यह बहुत कन्फूज है नहीं इसलिए आप इसे रख लीजेगा या इसकीन सॉल अपने पास सरक्षित रख लीजेगा आप सभी लोग जोले स की की मूर्ती मुद्रा पर अंकित पशुपती नात की मूर्ती शूती कपड़ा अलंकित दाड़ी वाला पुजारी आधि है यहां सोला कमरे का वैराक मिला था एक स्रिंगी पसूग अकर्धी वाले मूहर हाती का कपाल खंड सेल खड़ी का बार हाथ लाने वाले बंदर गिलहरी तीन बंदर प्राप्त हुए थे उसके अलामा यहां पर कास्य के नर्थ की की मूर्ति मुद्रा पंकित पतिनात की मूर्ति सूती कप्ला लांकि डाड़ी वाला पुजारी आधियां पर मिले थे तो यहां तक आपका कॉंसेट अगर क्लियर हो गया हो तो हम चलें आगे की तरफ चहुंदड़ों के बारे में आपने क्या पड़ा मना अगर चहुंदड़ स्थित है यहां पर उठ्खनन कारे 1935 में अर्नेस्ट मैके के निद्रत में किया गया था अर्नेस्ट मैके के कब किया गया था उनुषवंदड़ों के चहुंदड़ों के लेकिन और कुछ बिशेश बात है 1921 में एजी मजुनदार के प्रयाश में इस अस्थल की खोज हुई और 1935 में मैके ने इस कारे को आगे बढ़ाया था दोनों इंपॉर्टेंट है उन्हें 31 में एंजी मजबंदार जो थे कि प्रयास अस्तल की खोज हुई थी मजबंदार इसकी खोज की थी लेकिन उन्हें 35 में एरनेस्ट मैकल ने कि ने तुम्हें क्या है इस काम को आगे बढ़ाया गा्या वर्तमान में शिंद्स भॉम जो दों में यह जो शिंद्स में मोहम जोद्रों से 130 किलोमीटर दच्छन में किनारे 22 सिथा ही कह सकते हैं मतलब यहां पर सहरी करण का बहुत इंपॉस्ट है यहां पर सहरी करण का अभाव था यहां पर मनकय बनाने के साथदों मिले हैं शौंदर प्रशाधन में जानते हैं जो लिप पर लगाए जाती है मालडर इसका प्रियोग करते लिविस्टिक इत्र रखने के लिए बरतन के साथ चहुंदड़ों सिंदुशे मिले हैं यहां इटे जो हैं वक्राकारे इट मिली है यहां पर इस आधार पर विद्वानों ने अनुमान लगाया आता है कि चहुंदड़ों में मन के निर्मान का कार्य होता था इसलिए इसस्थल को सिंदुगाटी सब्विता का अध्योगी क्रेंद माना जाता है पर इच्छा में पूछ लेता है कि सिंदुगाटी सब्विता अध्योगी केंदर क्या था तो चहुंदड़ों जो था वह सिंदुगाटी सब्विता का क्या था अध्योगी केंदर था क्यो सवंदर परसादन लिविश्टिक और इत रखने के लिए बर्तन के विश अच्छे मिले हैं कहां से चहुंद्रों सिंद्रशे अब हम और आगे चलते हैं आपके साथ अगला है काली बंगा यह राजस्थान के हनुमान गड़ के पास है और यहां से परिच्छा में खुप सारे सवाल आते हैं ये राजस्थान राज़ से लुप्त हो चुकी एक घगर नदे के किनारे से था खाली बंगा का साब्दिक अर्थ था काले रंग की चोड़ियां क्या था काले रंग की चोड़ियां इसका उत्खनन था ये 1953 के अमला नंद घोष के निजित में और 1960 में बीके थापर के निजित सफ़ण के साच मिलें कितने शाथ हमन कुंड के साच मिलें अब यहां पर के 272 एक फिर दिया रखतेचंट में लिखते चलिएगा काली बंगा वरतमान राजस्तान के हनुमानगड जिले में स्थी स्थित यहां स्थीन स्थूति नदी के तन पर इस अस्थित इस अस्थल की खोज और 1903 में अमला नंद घोश द्वारा की गई थी, खाली बंगा नामक अस्थल से हमें जुत्ववे खेत के और साथ में दो फसलों की बुवाई अगनी कुण के साच मिले हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है, अगर आप इसे लिख रहे हैं, यहां पर क्या क्या है, जुत्ववे खेत, एक साथ दो फसलों की बुवाई अगनी कुण के साच मिले हैं, मनें दुर काकार जो था वरगाकार था, साथ हमन कुण के साच मिले हैं, सिर्फ नाली की रूप में लकड़ी की पाइप मिले हैं, बिल्लाकार मुहरे मिली हैं, यहां की एक मुद्रा में ब्याग बना है, एक मुद्रा में, यहां पर एक बालक के सौव का कपालखंड मिला है, जिसमेंच्छा चेद हैं, यह कैस्ट चिकिस्षा का प्रमार, मुद्र के अपरेशन भी ओते थे, यह बात बताता है क्या काली बंगा में, और काली बंगा कि लिए पशिद्ध हैं, कई बटा सकता है, यह काली बंगा शपेता, अबी इसके बारे यहां जन निकासी प्रणाली के साथ नहीं मिलते बलकिन नाली के रूप में लकड़ी की पायक मिली है यहां से बेलनाकार मुहरे मिली है यहां के एक मुद्रा में ब्याग मिला है अलंकरित इटों के साच मिले है अगला आपके सामने है लोथल लोथल से भी सवाल आते हैं और यह लोथल यह गुजरात राजिवे हैं और लोथल के बारे में आपने भी तक क्या पढ़ा है या आपने क्या सुन रखा है अगर आप कोमेंट सेक्षन के माध्यम्स कोमेंट करें बताएंगे तो ठीक है अन्यता हम लोग ये पूरी कोशिस करेंगे इस सेशन को हम आपके साथ और आगे लेकर चले लोथल की बात करें तो ये भगवा नदी के तट पर इस्तित था कहां पर ये जो था भगवा नदी जो है उसके तट पर था और इसकी खोज उनेश्यों अहंदाबाद में भगवा नदी के तट पर है ये अस्तल खंभात की खाड़ी के अत्याद निकट और नजदी इस्तित है इस अस्तली खोज उनेश्यों सत्तावनिश्वी में स्री एस आर राव द्वारा कि इस तरी खोज स्री एस राव द्वारा कब की गई थी शिंदु घ सब्दाटि शब्दा शब्दा का यह अस्तल एक प्रमुख बंदर गास तल मनिस इस गुजराब के अहंदाबाद चिले के भगवा नदी के तट खंभाती खाड़ी के पास इस ती थे और आताकार अस्तल अस्तल कैसा यह आताकार है पौजकी खो ज़नी 150 में कौन कीज़ा रंगनात रादवारा की ते लोथल का साबदिकर्थ क्या बता से तता है लोथल का साबदिकर्थक्या है इस लिखनी देगा बहुत इंपोर्टेंट रेया साब की मर्जी ठीक है नहीं तो फिर कोई बात नहीं मुर्दो का इसका साब्दी कर्थ क्याल हो था लगा मुर्दो का नगर मैंने ये सिंदुगाट इस रब बताके कि मात प्रायशा नगर है जहां पे गोदी वारा मैंने डाक यार्ड के साच मिले हैं जिसका आकार 214 मीटर लंबा 36 मीटर चोड़ा और लगबग 303 मीटर गहरा है लोतल जो सहर था इसका जो बीभाजन धानत ये दूर गवन निचले सहर में नहीं था यहां पर बरतन के टुकड़ों पर चावल के दाने लगएगा शाच मिला है अब यहां पर देख सकते हैं ये आयताकार है लोतल शिंदु घाटिस अपरता कि इस बंदरगाह पर अस्थल लोतल में विशाल गोदी बड़ा मिला है इसे हम दाक्यार कहते हैं जो 214 मीटर लंबा और चोड़ाई की बात कर जो 36 मीटर और ग्यहराई की बात कर तीन दस्मुलों तीन मीटर ग्यहरा लोतल में धान व बाजरे दोनों के साच मिलते हैं इस बंदरगाह स्थल से हमें तीन युगल समाधियों के भी साच प्राप्त होते हैं तीन युगमित समाधियों साथ ही एक ममी का भी उदार्ण मिला है एक ममी का एक ममी का जी उदार्ण है पर मिला होगाई मिट्टी की बनी दो पस्वाक्रतियां गोरिल्ला की तरह दिखने वाली मुद्रा बारसिंगे की जैसे दिखने वाली मुहरे यहां से मिली हैं यहां की जो मुहरे थी और बरतनों पर बत्तक के ज्यादा चित्र मिले हैं किसके बत्तक साधि साथ साप के चित्रण वाले भी मुद्रा यहां से मिली है जो आपके लिए परिच्छा में पूछ ले जाते हैं अब जो आपके लिए है धौला वीरा धौला वीरा जो है यह वर्तमान गुजरात की कच्छ जिले की भचाओं तासिल में स्थित्र जी सिंडुखाटिश अबेता के कालीन स्थल मानकर और मानसर नदियों के पास इस्तित्र धौला वीरा में अनल जे खालीन स्थलों की विप्रित नगर का विभाजन तीन इश्यों में बताया उपके पके इखा और जिल्प सेशन को देख रहे हैं एक बड़ कमेंट सेक्शन में जाएंगे और कोमेंट के माध्यां से जरू बताएंगेक इसका नाम धाया विरा क्यों पर encontramos तो ये हैं धार विरा की खुछ ऐसी आक्रृतिया जो आपके परहने के लिए काम saràmy कि अस्तलिक हो जोनेशु सार्शाड़ और सट की दसक में मैं सार्शाड़ और सट में जगपती जोसी ने क्या था धौला वीरा का अर्थ क्या था मैंने उपर अपसे पूछा था सफेद कुमा इसका सब्दिकर्द क्या है सफेद कुमा इसका भी आकार आयताकार है अन्य नगर जो थे वो दो भागों इभाजित थे लेकिन यो धौला वीरा है न यह तीन भागों इभाजित नगर था उपर देखिए यह देखिए इस विप्रित नगर को इभाजन तीन इस्ष्रों में था अन्य जो थे वो दो इस्ष्रों में थे दुर्ग था मध्य और निचला नगर एक दुर्ग था मध्य नगर दुर्ग नगर मध्य नगर निचला नगर लेकिन तीनों भार जो थे वो दुर्गी कृत थे यहां पर जल प्रबंधन का विस्ट है जल प्रबंधन बहुत ही बहतरी था जिसमें जल को रोकने के लिए नाली और आपूर्ते के लिए कुवा और बरसाती पानी को भी रोकने की बहुत देख लिएगा यहां पर जल का प्रबंधन बहुत बहुत बहतरी था जिसके जल को रो करने के लिए क्या है नाली है और साथि सा आपऊर्थी केलिए क्यूआ भी एक बढ़ता पॉर्थी के लिए लेकिन उसके सासाथ यहां पर और भी चीज़े देखिए बरसाती पानियों कैसे रोका चाहे जल निकासी कैसी होए और पानी की आपूर्ती कैशो इन तीनों की भी उस्ताया पर किये थे पानी को गठा करने के लिए 12 मीटर का गड़ा और 24 मीटर की एक नहर बनी होई थी जो परिच्छा में पूछा जाते हैं या आयताकार मुहरे गुलाभी रंग मिलें यहां पर क्या है गुलाभी रंग के बरतन मिले है यहाँ पर देखिए यहां पर हमें में बांग और क्रितिम जलाशाय के साच मिलें ये sm PhD किष्णगर में जल दिवस्ताती उपर हमने बताया इसके अलावा अनस्थोलों में राखी गड़ी शंगोल रॉपड कोटदारी इत्यादी भी शामिल है यहाँ फक गुलाबी रंग के बर्तन मिले जिए पकाकर काले रंग की चितरकारी यहां दुर्ग भाग मध्यमभाग की मद्यमा वस्तीत है यहां भभाव बिमारते मिल हैं जिसे spite वह सबसे बड़ा दूसरा सबसे बड़ा स्था यह था अब आप लोग वह gonna Might कि अनुप बताइस आप लोगों को टना परने में या समझने में गया पूछा कोईचा आप पर सामने है जो आप साथ देख पा रहे होंगे सबेता में नगर नियोजन बताई आप लो यह नगर नियोजन में क्या-क्या चीज़ें उपर मैंने इस पर डिसकस किया हुआ है अगर आपको याद होगा तो आप मुझे कहां से पढ़ रहे हैं या क्या-क्या चीज़ें मिल रही है बताईए चलिए अगर आप लोगी सेशन को पढ़ रहे हैं अगर यह सेशन आपको समझ में आ रहा है तो ठीक है अनिता हम इस सेशन को और आगे लेकर चलते हैं और यह देखते हैं क्या-क्या आपके लिए लोगे घंटे वोने को आ गया है देखिए नगर नियोजन आपर हमने बात कर लिया उसे प्र्थम नगर शबधा अभी कहते हैं यहां पर सब्रकार नगर योजना एक गृडड प्रारूप अर्थात जाल्पद्दती पर अधारिग था इस तरह से आधारित था शुन्दुगाटी सब्यत्ता में जल निकासी प्रणाली थी अपना बीसेस महत्त रखती थी इस धौरान सहर में नालियों का जाल विछा हुआ था जो आपके लिए पहुत ही इंपॉर्टेंट है यहां से आप पढ़ ले और सवाल परिक्षा में भवनियर्मण के लिए भवन निर्मार के लिए पकी इटों का प्रयोक किया जाथ प्रतेज़ घर में a खुटेंट है यह एक रस्वराजनागार होता ईसन होता आप आट है दूसरा भाग जिसे हम निचला नगर ंबागि जिसे हम पूरी क्लासेज आप सभी के लिए देशित में राष्ठित में अब यहां पर हम बात कर रहे थे शिंदुगाटिस अबता का यह नगर नियोजन कैसा था यहां पर एक बार आप देख लिए फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल कोई संसर रह जाता है तो एक बार जरूर अच्छा देख यहां पर एक टॉपिक यहां पर साथ मुझे लग रहा है छोटा हुआ है कि सिंदुगाटिस सब्वित्ता में एक छोटा सा टॉपिक है बनावली देख लिएगा हैं इस सब्वित्ता में बनावली हर्यार के हिशार जिले में इस्तित है इसकी खोज़ उन्हें 1773 में आर्यस विष्ञने की थी यहां पर मने बनावली में मैं के तांबे की कुलारी मिली हो थी 310 subject का वाराग्य जो वाराग्य होता है वो यहाँ पर मिला था ताबे का वाराग्य बनावली से मिला था हल्की आक्रती का खिलोना बनावली से हल्की आक्रती का खिलोना भी मिला था सट्रंज के विशारत या जाल की आकार की बनी होई थी जो परिष्वां में पूछ př्रिक्ष्व में पूछा जाते हैं यहां पर एक ननगर था यह मो κ tegen दूसरा था रोपडंड के MIT इस बतूसरा क्या था रुपड़ यह भी परिष्वाम पूछ लें ते हैं उप मोगें यह पंजाब के 17 निदी किनारेश थी थे और 153 में दत या गिदत थे सर्मा ने के निचित्त में इसकी खोद उत्खलंकार किया गया था और आजादी के बाद सबसे पहले यही कुदाई हुई थी यहां मानों के साथ कुट्टों को भी दफनाने के साथ मिलें यहां पर मानों क इसलिए यह आपके लिए काफी अहम और काफी इंपोर्टेंट हो जाता है ठीक है तो जो लोग इसे पढ़ रहे हैं वो इसे समझ लें और देख लें और उसके अलावा विगर आपके मन में कोई सवाल है तो पूछ सकते हैं तो हम लोगों ने देखा इसके आवाज हम नोट के नपर नियोढ दो जिनमलों ने पढ़ लिया था अब हम लोग को पोड़ा अगला टॉपिक था अध्य्य इसीwnद्यों भात्र सत्तत्मक रहा हो तर बहुत इंप्वसरा परिख्छा में पूछ लिया जाता है यहां पर मात्र देवी की पूजा और मुहरों पर अंकित चित्र से यह पता चलता है कि हड़पव सब्वेता का जो समाज था वो मात्र सत्तात्मक रहा होगा ऐसा माना जाता है समाज चार वर्गों में विभक्ति था विद्वान युद्धा स्रमीक और था पारिक यह काफी इंप्पोर्टनेंट है क्यों कि सामाजी प्रश्ता की बात के जैए कि कैसे पता कोई कह दिया जाए कि आपसे पूछ ले कि कैसे हम यह मान ले कि मात्र सत्त आत्मक था तो बताइए क्या आपको लगता है कि सिंदुखाटी जो शब्विता थी वो मात्रसत्तात्मक था किस आधार पर आप ये कह सकते हैं तो यहाँ पर यह चीदे समझ में आते हैं कि मात्रदेवी की पूजा मुहरों पर अंकि चित्तर से ये पता चलता था ये समास मात्रसत्तृत्मक रहा होगा यहां के लोग युद्ध प्रिय कम नहीं थे सांती प्रिय जादा थे यहां पर हम लोगों ने देखा कि इतिहास का रूंसार चार वर्गों में था पहला विद्वान दूसरा युद्धा तीसरा स्रनीक और चौथा व्यापारी कि यह लोग जो थे शाकाहार और मांसार और दूनों ही प्रक्तारा के भोजन का प्रियोग करते थे आर्दात्म क्या सकते हैं यह कैसे थे शर्वाहारी यह उनि शूत्य दोनों प्रकार के वस्तुरों काउपयो करते थे, पुरुस और महिला दोनों ही आभूशर्व पहनते थे, और यह शांती प्रिते, शिक्ति प्रते क्या थे, शांती प्री लोग थे, यहाँ तलवाल, ढ़ाल, सिरस्तार, कवच के साथ नहीं मिले हैं, माने यह लोग सा युद्ध नहीं करते थे साका हरी मांद से फिस दोनों थे यह यहां पर हम लोगों ने देखा कि इस सब कंधा की सब खास बात थे जो परिच्छा में पूछा जाता है अच्छा वास्तुकला वास्तुकला से जाने से पहले कुछ और बात कर जान लेते हैं समाजिक ब्रोस्था में यहां कर नगर नियोजन दुर्ग मकानों के आकार वो रूपरेखा शोग के दफनाने के धंग को देख कर लगता है कि सिंद्धुगाटी समाज के अनेक वरगों में जिसमें हमने उपर देखा बिद्वान युद्धा स्रमी को ब्यापारी की रूप में बटा हुआ था पुरोहित ब्यापारी अधिकारी शिल्पी जुलाहे स्रम को आदि में विभाजित होने की संभावनाय थी पुरोहित भी जुलाहे स्रमी ब्यापारी अधिकारी शिल्पी में विभाजित रहा हो कैसी संभावनाय है इतनी अच्छी ब्यवस्था थी तो यह मनरंजन के लिए पासे का खेल मनजन के लिए यह पासे का खेल नित्य शिकार पस्व की लड़ाई आदिन के प्रमुक स्रोत थे यहाँ पे सवकोन त्योष्टी संस्कार के तीन प्रकार से होता था जिसके प्रमाद मिले हैं आगे हम लोग उसके बारे में पर डिसकस करेंगे यहाँ तक किसी के मन में कोई प्रशन हो कोई सवाल हो तो पूछ सकता है अब हम लोग यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं उस समय की वास्तुकला कैसी थी तो वास्तुकला की जब हम बात करते हो तो हमारे मन में सवाल तो वास्तुकला के मारे मगर हम बात करें तो यहां पर जो कामन बाते निकल कर आती हैं वो याते हैं कि भारत में वास्तुकला का आरहम सिंद्वार्शियों ने किया था बहुत इल्बॉड़न है महरत में दुवाशियों ने क्या था यहां पर एक नगर सभ्वपाता थो फिक न कर्णके । भौने 2 ले अच्छा किस जग़ा के भौने 3 लेpielt steht कोमेंट गर जरा जवाब दीजीएगा तो वीडियो में कूंठ आपome अच्छ में तो में कि यहां पर शिंदुघाटी संदस्राथ में दरवाजे जो ते सड़क की ओर खुलते थे संदस्णा में खुल बेज़ काली बंगा में पक्क्येसा के साथ यह आपके लिए इंप्वाटेंट है अब यहां पर क्रिस्टी की बात कर लें यहां पर क्रिस्टी ब्यवस्था कैसे थी अब बिश्व में कपास का उत्पादन सरप्रथम शिंदवाशी ने कर दो पूरे दुनिया में कपास का उत्पादन सबसे पहने शिंदवाशी ने किया था किसने किया था शिंदवाशी चावल के साच लोथल शोराश से राजी सरसों के साच पादन करते थे जो साच मिले इसका मतलब हल से परचित थे ताली बंगा में जूते हुए खेट के साच मिले हैं इसका मतलब खेट भी जूते हैं तभी तो साच मिले गन्ना का कोई साच नहीं मिले हैं कहां पर शंदुगाति सब्वेता के लोगों कपास दुनिया वे सबसे पहले कपास सिंदुवासी अब हाथी वो गोड़े से परचित थे हाती और घोड़े से परचित थे वह बैल, भेड, बकरी, शुवर पालते थे, कूबर वाले सान का विशेश यहां पर महत्तो था, आगे हम लोग इस पर भी देखेंगे, यहां पालतू बनाने में असफ़ल रहे, वह सिंद्वा से हाती घोड़े से परची तेकिन्दों ने पालतू बनाने में असफ़ल रहे, पालती वासियों को गैंडा, बंदर, भालू, खरहा, खरगोष, आदि जंगली जानरों का ज्यांत, शेर का कोई भी साच्छे नहीं मिला है, शेर का कोई भी साच्छे आपर नहीं मिला है, और रास्थान में जुत्तवे खेत के साच्छ मिले हैं, कहां पर रास्थान में यूं कह सकते हैं आर्थिक जीवन इनका अगर हम आर्थिक जीवन की बात करें शिन्दुगड़े शब्धता की लोगों का अर्धवेवथा शिंचित क्रिसी पशुपालन विभीन दस्तकारियों की दच्चता और अंत्रिक और बाहरी व्यापार पराधारित थी काले रंग की आकरतियों से चित्रित लाड मिद्भांड फडपस ब्रता की सबसे बड़ी बिसिस्ता थी क्रिसी उपर हम लोगों ने पढ़ा सिंदु घाटी के लोग बाण उतर जाने पर नौंबर के महिने में बाण वाले मैदान में बीच बो देते थे और अप्रैल मा में यहूं और जो की फसलों को काट लेते थे उपर हम लोगों देखा नो रास्था में जुत्यों के साथ मिले थे सबसे पहले कपास पैदा करने का सरे शिंदु घाटी शपिता के लोगों के पास है इसलिए यूनानियों नहीं से सिडोन जिस्टी उत्पत्ति शिंदु से हुई है नाम दिया है क्या दिया है सिडोन बैल भेड बकरी शुवर भी पालते थे कूबरवाले सांड का विशेश्म महत्तो था यहाँ पर सेंदों जो लोग थे शिंदुघाटी की जो लोग थे पत्थर के अनिक प्रकार के आउजार का प्रियोग करते थे तामबे के साथ 10 मिलाकर कांस धार करते थे तामबे के साथ 10 क्या करते थे आवापपलस कि या बनाते थे as यह पूचह जाते हैं किसलिए 42 योगीन सब्वेता कहते हैं कि कि पूचह कहा जाता है इसकल इसे सवाल आगे लोग चलते मुद्रा का पचलन नहीं था बहुत इंपोर्टेंट है रख लेजे लोग अन्य सब्यता के लोगों के साथ ब्यापार करते थे के वह अन्य सब्यता के लोगों के साथ ब्यापार करते थे अब देखिए अफगानिस्तान और इरां से तीन गहां से, अफगानिस्तान और इरान से, अब यह पूछ लिया जाए कि भईया तीन अगर अफगानिस्तान इरान से आता था, इरान एक तरस देखा जाए तो मद एसिया का हिस्सा है, मतलब शिंदु काटि शब्वता का जो छेत्र फैला हुआ है, वो मद एसिया तक था, टर्वार्टी ए इस्थान के और हैं चांदी अफगानिस्तान जय ज़ल बंगों है द्छणसें M ai लाजव drifting बदबखसा अफगानिस्तान और मसोपटामिया है अफगानिस्तान लागभश्दा से है इसके अलावा सेल खड़ी पूछा जाता है परिच्छा में सेल खड़ी लिख लिएगा सेल खड़ी बल्चिस्तान राजस्थान गोचराच से फिरोजा इरान से फिरोजा कहां से इरान मद्धेशिया से शाषंता प्रश्वत्तामे शिलफियों और यहां पर क्या था शिलफियों और यहांपर का शातंता शिल प्रइब वस्तु बिनमे द्वार होता था मुद्रा का कोई साथे नहीं विला उपर हम लोगों आपर पढ़ा भी लोथल से फारस की मुहरे काली बंगा से बेलनाकार मुहरे भी शिंद्व सब्यता के में ब्यापार के साच बताते हैं कि यहां से बिदेशी ब्यापार होते थे इसलिए आयात की जाने वले वोस्तु के स्रीज में हम लोगों आपर पढ़ा इसको समझा इसकी स्किन सोट कर ले अगर नोट्स बना रहे तो नोट्स बना लीजिएगा धर्म की बात करें मैं आज धर्म की हम बात करते हैं लेकिन उस समय शिंद्व घाटी सब्यता की लोग भी धर्म की बात करते हैं अब हम देखते हैं कि उनका दो धार्मिक दिश्ट कोन था वो किसा धार्पता उनका धार्मिक दिश्ट कोन कैसा यह हम लोग समझेंगे माने वह मात्र देवी पुरुस देवता माने मात्र देवी उपर हम लोगों ने पढ़ा मात्स अत्मक था लेकिन पुर कि एक सील पर तीन मुह मुख वाला मुख वाला द्यान की मुद्रा में बैठा हुआ अ आसन मिला मारसल लेनी हें आधश्यूव कि संघय मार्सल हुने क्या कआ अधश्यू है अ मने एक शील मिला मुह शिव कहा अब हम इस सेशन के घर हम बात करें तो हड़पा से बिदा में मंदिल कोई उसेश नहीं मिल यहाँ पर मात्र देवी पुरुष द्योत्ता में पशुपतिनात लेंग योनी ब्रिच प्रतीक में पशु जल इनकी पूजा की जाती थी मतलब उन्हें जिसे डर था प्र से निकलने वाला पौधा दिखाया गया जोपर हम लोगों ने पढ़ा जिनके बारे में मतलब हड़ापस सब्यता के लोग धर्ती को उर्वर्ता की देवी मानकर इसकी पूजा करते क्यों बीच को बहुत दे थे उसमें से पौधा बनता था अनुगता था तो उनको लगता दहाता के यह है दरती माता है और उनके उनकी उलरता गज़र्श रही है स्वास्तिक चक्र और क्रास के भी साच मिलें स्वास्तिक चक्रों क्रास के भी धार्मिक दिश्टिकूण के अधार पर इडलायलिक और ब्यापारिक अधिक था ये क्या था एक लौलिक और द्यापारिक अधिक था अगे यहाँ पर देखेंगे मनिन मंदिर का कोई अक्षियस नहीं मिला लेकिन मुहन जोद्रों की मुहर से स्वास्तिक चिन कहां से मिला और स्वास्तिक चिन के अलावा चक्र क्रास के भी साच मिले हैं ब्रिच पूजा के सांच्छी मिले इसके पूजा के सांस मिले लिले पीपल और बिभूकल की पूजा ओती थी शिंदु शबता की प्रेतवाद, भक्ति और पुनर जनवाद के बीज मिलते हैं मैंने शिंदु शबता में प्रेतवाद, मैंने बूतवोत होता है भक्ति के और पुनर जनवाद के भी बीज मिले हैं यूँ क्या सकते हैं साच मिले है अब देखें यह कुछ ऐसे हैं जिससे अस्पष्ट होता है कि उस समय के लोग भी मूर्ति पूजा करते हैं अब यहां पर देख सकते हैं अब लो अंत्योष्टी के प्रकार अंत्योष्टी के गर हम बात करें तो यहां पर देखिए अब देखते हैं इन तीनों तरह के बारे में है देखें लोथर्द में युग्ल शवाधान का साच मिला है मने विद्वान इसको सती पठा के रोप में देखते हैं और एक साथ दफनाने का महिला परूस रोपण से मालिक के साथ कुटता दफना जने क्याने के साच मिले हैं जब आगे देखते हैं कि अब और क्या क्या चीआं पर पढ़नी है और आगे क्या क्या चीजा आप लोग को जाननी है तो सिंदुगाटी सब्रित्ता में पढ़ने के लिए बात किया जाए तो यह एक टॉपिक बहुत बड़ा है लेकिन हम लोग यह कोशिस कर रहे हैं कि इस टॉपिक में इतना तथ्य को पढ़ लिया जाए ताकि परिक्षा में अगर शवाल आए तो गलत ना होने प शवाधान के साथ छिम्ले हैं यहां पर जो सोग को दफनाने के मैंने पूर समाधिकर्म को क्या क्या जाता कि भूमि में दफना दिया जाता था वहीं दूसरी बात करें आंसिक समाधिकरम, मैंने इसमें 100 को बाहर रख रख जाता था, चील कवे खा जाते थे, जो बसता था फिर उसे दफना आ जाता था, मैंने मित शरीर को पच्छी खा लेते थे, पच्छी खाने के बाद जो बसता था से उसे भूमी में दफना दे जाता था, जिसे हम आंसिक समा आधान समाधिकरण कहते हैं दासंस्कारम अगनी संस्कार मनें आग से जलता तो यहां पर तीन तरह की अंतियोस्टी होती थी लोथड में देख लिया हम लोग ने और रोपड में उत्ता भी तफना आ जाता था लिपी बहुत इंपोर्टेंट है यहां पर लिपी काफी बहुत पूर है और इसको भी हम लोग को पढ़ना है लिपी को भी हमने देखा इस चिंदु लिपी स्क्रिप्ट बहुत जरूरी है बहुत इंपोर्टेंन है हिए हिए कि चित्रों में मचली चणिया मानोखृती आदिके चणि मिलते हैं तो यह आप लोग जानते रहेगा चिंदु लिपी दाये से बायि लिखे जाती है और जरा बताई देवलागरी किदर से किदर लिखी जाती है कॉमेंट करके जवाब दीजिए अगर अपने हाथ तक पढ़ लिया तो कि अब सवाल आता है कि हरफा सबयता पतानी क्यों हो गया या कि बता सकते हैं को मेंन बताई गए विलूप्ट होने की अलग लग विद्वान देते हैं इसमें से कुछ देखते हैं हम लोग क्या हो सकता है ब्रस्टित्क स्रेख्भात और प्रोपा सब्सकतितिंग और गंद अगनने सुख एंद में जल प्लावन मतलब अगर इसको देखा जाए कि अनि प्राग्दी अबदाई होगी क्या सारे लोग मर गए क्या कोई नहीं बचा होगा परशासनी स्थिल्था जो है परशासनी स्थिल्था यह कौन यह जान मार्सल मानते कौन मानता जान मार्शल परशासनी स्थिल्था रही होगी आपस्वे लोग कट मर गए होंगे यह बाहे अक्रमड हुआ था यह बाहे अक्रमड कौन मालता है चाइल्ड यह विलर मानते हैं जलवाई परिवर्तन हुआ था यह कौन मानता है आर्ल इस्टाइलिन मानते हैं कि जलवाई परिवतन उगा और आं जान उखक घरिंगे 5 ुए भोग वॉग होगा तो ये ऐसे कई कारण है जो यह माना जाता है कि हडपा सभिता के पतन के कारण है वैसे याप कॉमेंट करके बताई होगए वैसे कि तनी नगरीं सभिता जहां इतना नगरिक्त था वह किस तरह खतम होगा क्या कोई महमारी आई होगीrist उसे अपने कोबिड जैसे महामारी देखी थी या कोई ऐसी बीमारी फैली होगी वैसे क्या हो सकता है आप इस वीडियो के कॉमेंट सेक्सर में जाकर कॉमेंट करके जरूब बताएगा अगर छेत्रफल के दिश्टिकूर्स अगर हम लोग देखें के तो हडपा लीं नगरों का करम के जाता सबसे बड़ा मोहुंजोद्लो परिक्ष्छा में पूछा जाता है उसके बाद दूसरे पर हडपा तीसरे पर धावला वीरा चॉथा पर पर काली बंगा इन्पोर्टंट है परिक्षा में पूछ लिए जाते पैो कि तौलना वीरा भारत मिष्की सबसे बड़ा हड़़ा पालीन अस्थाल यह परिक्षा को इने परिक्षाओं में खूब सारे अबर्बर के शवाल आते हैं तो इस प्रकार हम लोगों ने सिंद्धुगाटि शब्रता के जो कॉंसेप्ट थे उनको पूरी तरह से पढ़े लिया समझ लिया अब आपके मन में जेहन में बहुं सारे सवाल उठ लिएगा लाइक नहीं के तो लाइक कर रखेगा चनल पर नए हैं सस्क्राइब करके बैल आ यहां पर नंबर दिख रहा है आप चाहें और लिंग क्लास की टेलिग्राम पर जरू जुड़िएगा तक इस सभी क्लासों की नोटिफिकेशन और लिंक आपको एक ही जगा मिल जाब टेलिग्राम पर जैसे दुर्गेश सर्च करेंगे इस आप जोइन कर लिजाएगा मेरे दोनों मीडिया में उपलब देने पीडिया फार्मेट में भी आप प्राप कर सकते हैं और ध्यान रहें यहां पर नोट्स है और नियू यह दोनों आपको यहां पर में जाएंगे और साधी साथ अगर आपके लिए अफिस का नमबर चीत इस नमबर पर काल यह वाट्शप क करकर आप नोट्स समधित सभी जानकारी ले सकते हैं मेरे द्वारा सभी क्लासेज आपके लिए निशुल्क देशित में राष्टित में उपलब्द हैं अब हम यहां पर इसके बाद हम इसका एक सौट लेंगे तहाप पर हम लोग यह क्लियर कर सकेंगे कि इसमें क्या का ची वखास को देखते हैं मुला यहां पेlt Hoopar के लिए अधिक आखेस तय यहां पर अधिक यहां पर सासर्ण वारिद ज्वर की आतों में था यह एसी संभौना लगती तो अलग लग लोग हंटर कहते हैं कि मुहन जोदलो का सासन जो था वो राजतंत्र ना होकर जनतांत्र था मैके कहते हैं उनका यह मानना था कि मुहन जोदलो का सासन एक प्रणिशित सासन के हाथ में था वही इस्ट्वर्ट पिग्न जो थे वो सिंदु प्रदेश के सासन पर पुरोहित्वर का प्रभाव मानते हैं लेकिन जो फिलर थे उनका मानना था कि सिंदु घाटी सप्विता को जो लोग थे सासन को मध्यवर्गी जन्तत्रात्मक्त और उसमें धर्म की महत्ता को भी श्रिकार किया है लेकिन अंतोगत्वा आप में बताएगा कितना पूरा पढ़ने वाद आपको क्या लगा कि सुंद्घाटी सब्विता का जो राजिती विवस्ता थी वो कैसी रही होगी केंद्रिकृत सक्ति से सठल सब्विता इब सकती हम लोग रिवीजयन सेरी जब लेंगे तो हम कोसिस करेंगे नोट्स के माद्यम सुन तमाम तठ्थों को पढ़ने का जहाँ से आपके परिक्षों में सवाल पूछे आते हैं उन पर हम लोग पूरी तरह से फोकस रहेंगे लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा से बैर रखना होगा इंतजार करना होगा और अगर आप कॉमेंट करेंगे त लेकर आएंगे तो जब हम लोग पढ़ेंगे इस पूरे थेरी के कॉंसेप्ट को भी किलियर कर लेंगे ताकि इस पूरे थेरी को पढ़ने के बाद जो चीजे बचे जाती हैं वो जो चीजे हैं चूड़ गई यहां मिल यह नहीं मिलें तो दोनों के दूसरे के पूरफ हों बनाया रखेंगे आप लोग इस सेशन को अपने साथी मित्रों तक शेयर करेंगा इस साथ इसको सभी लोगों तक पहुचा दीजेगा अगर आप कहेंगे तो कुछ सारे शवाल भी हम लोग जाते यहां पर पोछे लेंगे ताकि आप भी जवाब दीजेगा और यहां तक बने रहें यह मुझे अच्छा लगा क्योंकि यह काफी इंपॉर्टेंट से संता यह नंबर हो सकता आपके काम में आ जाएगा इसलिए नंबर को मैं साप साप लिख दे रहा हूं कि वहाँ पर नहीं दिख रहा है कुछ लोग कर रहा है कि यहां पर मैं लिख दे रहा हूं कुछ आपाता हूं देख पता हूं वैसे आप चाहें तो जोड़कर पढ़ सकते हैं आपकी अगर इच्छा है तो देखिए यहां पर कई चीज़ा ऐसी थी जो हम लोगों ने पढ़ा कुछ लोग कहते हैं कि यह इसकी सभिता मुस्व पढ़ामी ऐसे थी तो इसको जो डिसक को कबर करने का हमने प्रयाश किया है तो आज का सेशन में शिंद वगाड़ इस से बेटा दिए आपके लिए बाटेपूर्ति मिलते हैं एक और ने सेशन के साथ तब तक कि आप शवी के लिए बाई बाई वीडियो को शेयर जरू करेगा सेशन में अगली सेशन अगर चाहत है वरना जो नोट्स आपको स्वाट में मिलेगी वो इस तरह से मिलेगी ताक कि आप रिविजन करना असान हो माइन मैप टाइप का कॉंसेप्ट होगा ठीक है अब सभी का थेंक्यू बाई जय हिंद जय भारत सभी को बाई थेंक्यू